एक कम बुद्धि के व्यक्ति ने मेरे ऊपर अभी एक वीडियो भी बना दिया कि Vivek Bindra बिजनेस बिजनेस कर रहे हैं, गीता में बिजनेस बिजनेस कर। भैया मेरे, तुम तो सुन लो पहले, भगवत गीता से जो चाहिए सब मिलेगा। ये कल्प वृक्ष है। आपको शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, भौतिक, सांसारिक, व्यापारिक जैसा जीवन सुधारने का सुधारें, क्योंकि भगवत गीता संपूर्ण है। ग्रंथराज श्रीमद् भगवत गीता की धन्यवाद। आज का जो श्लोक है वो अर्जुन का एक प्रश्न है और आज के श्लोक में अर्जुन आपसे एक प्रश्न पूछने वाले हैं और कृष्ण से पूछेंगे। इससे पहले थोड़ी बात हुई कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, वो आपने एपिसोड देखा होगा कि कर्म करो फल की इच्छा मत करो, बड़ा पॉपुलर श्लोक है ये भगवत गीता का, ये पिछला एपिसोड था। लेकिन अर्जुन ये बात सोचते सोचते अब सोचने लगे कि इतने इंटेलिजेंट लोग होते कौन हैं जो भगवत गीता को अप्लाई कर लेंगे, कहां मिलते हैं, कहां से आते हैं, कौन होते हैं ये, कैसे लोग होते हैं। तो अर्जुन के मन में एक प्रश्न आ गया कि भगवान आप ही से पूछ लेता हूं। दूसरे अध्याय का चौवनवा श्लोक, मेरे पीछे जरा श्लोक दोहराइए। अर्जुन उवाच स्थित प्रज्ञ सका भाषा समाधिस्थस्य केशवा स्थितधि किम प्रभाषेत किम आसीत व्रजेत किम। तो क्या कह रहे हैं अर्जुन यहां पे? कह रहे हैं कि हे भगवान, जरा मुझे यह समझाइए कि स्थित प्रज्ञा, जरा हाथ आगे लाइए अभी बड़ी, स्थित, स्टेबल, प्रज्ञा मतलब इंटेलिजेंस, ऐसा स्टेबल इंटेलिजेंस वाला आदमी होता कैसा है? अगर आप किसी लीडर को जानना चाहते हो, देखना चाहते हो, समझना चाहते हो, उसका बिहेवियर क्या है, रतन टाटा, मुकेश अंबानी, गौतम भाई अडानी बिजनेस कैसे करते हैं, क्या उनका व्यवहार है, कैसे मुझे सीखना है उनसे। जिसको बिजनेस सीखना है वो बिजनेस सीख रहा है। भगवत गीता में सब कुछ सिखाया जाता है। एक कम बुद्धि के व्यक्ति ने मेरे ऊपर अभी एक वीडियो भी बना दिया कि Vivek Bindra बिजनेस बिजनेस कर रहे हैं, गीता में बिजनेस बिजनेस कर। भैया मेरे, तुम तो सुन लो पहले, भगवत गीता से जो चाहिए सब मिलेगा। ये कल्प वृक्ष है। कम ऑन, क्या है ये? कल्प वृक्ष है। आ? ऐसे मेरी इच्छा बिल्कुल नहीं होती किसी को जवाब देने की वीडियो के लिए, लेकिन भगवत गीता कल्प वृक्ष है, संपूर्ण है अपने आप में। आपको शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, भौतिक, सांसारिक, व्यापारिक जैसा जीवन सुधारने का सुधारें, क्योंकि भगवत गीता संपूर्ण है। Would you agree with me loudly? Yes, no? भगवान ने यह भी बताया कि शरीर कैसे अच्छा करते हैं, भोजन क्या करते हैं। अरे आध्यात्म तो बहुत ऊंची चीज, भगवान ने सब कुछ बताया गीता के अंदर। बहरहाल आपसे चर्चा करते हैं कि स्टेबल इंटेलिजेंस का व्यक्ति, दूसरा अध्याय चल रहा है, हाँ, वो कैसे बिहेव करता है। स्थित प्रज्ञा सका भाषा, कि ऐसा व्यक्ति वो कैसे बोलता है, उसकी भाषा क्या है, किस प्रकार बैठता है, किस प्रकार चलता है, वो होता कैसा है।
अर्जुन पूछ रहे हैं उसकी, देखिए, आ, हर एक व्यक्ति की ना एक कुछ सिम्टम्स होते हैं। धनी व्यक्ति के लक्षण होते हैं, उस कुछ लक्षणों से पता चलता है कि वो धनवान कहलाता है। और रोगग्रस्त व्यक्ति के कुछ लक्षण होते हैं जिनसे पता चलता है कि वो रोगी है। ठीक उसी प्रकार विद्वान व्यक्ति के कुछ लक्षण होते हैं जिससे पता चलता है कि वो विद्वान है। उसकी वाणी उसका लक्षण है, उसकी वाणी से पता चलता है कि वो विद्वान है। ऐसे ही अर्जुन जानना चाहता है उसके क्या लक्षण है। वो व्यक्ति जो स्थित प्रज्ञ, स्टेबल इंटेलिजेंस, हर व्यक्ति को पूरे भारतवर्ष नहीं पूरी पृथ्वी में सबको स्टेबल इंटेलिजेंस बिल्ड करनी है, इसलिए भगवद गीता की शरण लेनी चाहिए। तो कृष्ण इसका उत्तर देना शुरू करेंगे। श्री भगवान वाच प्रजहाति यदा कामान सर्वान पार्थ मनोगतान आत्मनि एवात्मना तुष्टा स्थित प्रज्ञस्तद उच्यते। तो ये श्लोक को हम डिटेल में नहीं लेंगे, लेकिन शॉर्ट में समझ लेते हैं। यहां भगवान कहते हैं कि when a man gives up all varieties of sense desire which arise from mental concoction, यानी कि मन में ना बहुत सारे मनगढ़ंत विचार होते हैं कि जब कोई मानसिक मनगढ़ंत कहानी से उत्पन्न होने वाली कामनाओं को त्याग देता है, हाथ आगे लाइए, मन से मनगढ़ंत कहानियां उत्पन्न होती हैं, उनको त्यागना है। उसके बाद भगवान कहते हैं उससे क्या होगा? दुखेशु अनुद्विग्न मना सुखेशु विगत स्प्रिया। क्या अर्थ हुआ कि दुख के अंदर अनुद्विग्न मना, वो दुख में डिस्टर्ब नहीं होगा, सुखेशु विगत स्प्रिया, वो सुख। तो ये एक ऐसा श्लोक पहले भी आया कि दुख में फिसले नहीं सुख में उछले नहीं। सुना आपने? दुख में फिसले नहीं सुख में। इसमें एक और नई बात भगवान ने ऐड करी, वो क्या बोला? वीतराग भय क्रोध स्थितधि मुनिरुच्यते। कि वीतराग, यहां से शुरू करेंगे, सुनना। वीतराग, राग मतलब अटैचमेंट, वीत मतलब फ्री फ्रॉम अटैचमेंट। जिसको अटैचमेंट नहीं है उसको दो रिजल्ट मिलते हैं, वो भय और क्रोध उसको नहीं आ सकता। और ऐसा व्यक्ति स्थित धी मुनिरुच्यते, कि ऐसा मुनि वो स्थित धी, धी मतलब इंटेलिजेंस, प्रज्ञा और धी एक ही अर्थ है। स्थित धी, किसका स्थित धी? जो कि फ्री फ्रॉम अटैचमेंट है। इसको थोड़ा और आसानी से समझते हैं। इसको ऐसे समझो, मिल गया तो खोने का डर, नहीं मिला तो anger. One more time, come on everybody. मिल गया तो, नहीं मिला तो गुस्सा कब आता है? जब मेरी बात नहीं मानी गई।
डर कब लगता है? जो मेरे पास है मेरे हाथ से छिन जाए। मिल गया तो खोने का डर, नहीं मिला तो एंगर। तो ये भगवान ने दो चीजें बताई कि जो स्टेबल इंटेलिजेंस का आदमी उसको डर नहीं लगता। डरता कौन है? अनस्टेबल इंटेलिजेंस का आदमी। भय किसको आता है? अनस्टेबल इंटेलिजेंस का आदमी। तो ये उसके बिहेवियर का एक लक्षण है कि जिसका स्टेबल इंटेलिजेंस होगा, जो वीतराग, वीतराग मतलब जिसको अटैचमेंट नहीं होगा, उसको डर नहीं लगता। एक बार की बात थी, एक राजा जो अपनी पूरी की पूरी साम्राज्य के साथ इतना अटैच थे, इतना अटैच थे, इतना अटैच थे कि वो जीते चले जा रहे, और वो राजा के उनके साम्राज्य से एक बहुत बड़े गुरु निकलने वाले थे। पता लगा वो गुरु आ रहे हैं, आ रहे हैं, आ रहे हैं। वो दिन आ गया जिस दिन वो गुरु पहुंच गए। राजा ने सोचा इन गुरु को अपने आप बुलाने से अच्छा मैं खुद ही गुरु के दर्शन करने जाता हूं, उनकी शरण लूंगा, तभी मैं उनसे कुछ सीख पाऊंगा। तो राजा जिस दिन वो गुरु आए, जिस कुटिया में विश्राम करने लगे, वहां जाकर के बाहर इंतजार करने लगे कि मैं आज गुरु से कुछ प्रश्न करूंगा। जैसे ही गुरु मिले उनसे बोला कि मेरी बड़ी आसक्ति है, बहुत अटैचमेंट है, जिसके कारण बड़ा परेशान रहता हूं, मैं डिटैच्ड कैसे हो जाऊं, इसका मुझे उपाय दीजिए। मैं, अ, बड़ा खुश हो जाता हूं कुछ जीत जाऊं, बड़ा दुखी हो जाता हूं कुछ हार जाऊं, तो बड़ा इमोशनल प्लेटफॉर्म पे जीवन जी रहा हूं। गुरु ने कहा कोई बात नहीं, दो कागज के टुकड़े लाओ। दो कागज के टुकड़े गुरुजी के सामने लाए गए। गुरुजी ने एक कागज का टुकड़ा लिया, उस पर कुछ लिखा, बंद कर दिया, फोल्ड कर दिया। दूसरा कागज का टुकड़ा लिया, उस पर भी कुछ लिखा, उसको भी फोल्ड कर दिया। राजा बैठ के वहां सब देख रहे थे, ये क्या कागज पर लिख रहे हैं, मैं बड़ा सीरियस प्रश्न पूछ रहा हूं, ये कुछ चिट्ठी बना रहे। तभी गुरु ने कहा, राजन जिस दिन तुम बहुत खुश होगे ना, ये पहली चिट्ठी मेरी खोल के पढ़ लेना, और राजन जिस दिन तुम बहुत दुखी होगे, ये मेरी दूसरी चिट्ठी खोल के पढ़ लेना। राजा बोले, गुरु ने बड़ा कस्टमाइज सोल्यूशन दिया है, दोनों चिट्ठी बड़ी संभाली, बड़े बड़े एनवलप बनाए, खुश होने के ऊपर लेबल लिख दिया, ये खुशी वाली चिट्ठी है, दुखी पे दुखी का लेबल लिख दिया, दुख वाली चिट्ठी लेके राजा निकल पड़े। जब अपने साम्राज्य में वापस लौटे, कुछ दिन महीने हफ्ते बढ़िया बीते, एक दिन अचानक ऐसा हुआ कि उनका रथी, रथी के ऊपर होता है अधिरथी, उसके ऊपर होता है महारथी। तो रथी बड़ा छोटा यूनिट होता है, किसी दिन समझाऊंगा रथी, अतिरथी, महारथी में क्या अंतर। उनका एक रथी पड़ोस के एक साम्राज्य को जीत लाया। राजा बहुत खुश हुए कि मुझे ना अधिरथी लगा ना महारथी लगा, पड़ोस के साम्राज्य को जीत लाया। अब इतना खुश हुआ तो उनको याद आया गुरु की बात, जब बहुत खुश होंगे तो खुश वाली चिट्ठी खोल लो। और जैसे ही उन्होंने खुश वाली चिट्ठी खोली, खुश वाली चिट्ठी खोलते ही अचानक पड़ा तो उसमें क्या लिखा, उसमें लिखा इट इज टेम्पररी, ये थोड़े समय के लिए है।
राजा हैरान, मैं तो साम्राज्य जीता, गुरु ने कहा इट इज टेम्पोररी, थोड़े समय के लिए, कोई बात नहीं। कुछ दिन, हफ्ते, महीने बीते और एक समय ऐसा आया कि वो जो साम्राज्य हारा, उन्होंने कुछ लोगों की सेना और बाजू के साम्राज्य जोड़े, इनको चुनौती दी। इस बार इनके रथी, अधिरथी, महारथी सारे के सारे चले गए युद्ध करने और फिर भी हार गए। राजा बहुत दुखी हुआ, बोला गुरुजी ने कहा था टेम्पोररी, वही हुआ, ये थोड़े समय के लिए निकल गया मेरे हाथ से। अब तो रथी भी गया, अतिरथी भी गया, महारथी भी गया, फिर भी हार गए। उन्होंने कहा चलो अब दूसरी चिट्ठी खोलते हैं। दुखी होने पर दूसरी चिट्ठी खोली और जैसे ही दूसरी चिट्ठी खोली राजा हैरान हो गए। दूसरी चिट्ठी में लिखा था इट इज टेम्पोररी, ये थोड़े समय के लिए। तब उनको यह समझ में आया कि ये सब कुछ टेम्पोररी है और वहां से मुझे अपनी अटैचमेंट को तोड़ के वापस लेकर के आना है। हमारे पास जीवन में शास्त्र बताते हैं तीन प्रकार के दुख होते हैं। एक होता है आदि दैविक, दूसरा होता है आदि भौतिक और तीसरा होता है आध्यात्मिक। जरा हाथ ऊपर लाइए। आदि दैविक यूनिवर्स देता है, आदि भौतिक सामने वाला देता है, आध्यात्मिक वो मेरा मन मुझे खुद ही देता है। तीन प्रकार के दुख होते हैं संसार में। एक प्रकार का दुख क्या होता है? आदि दैविक, जो दैविक शक्तियों के द्वारा, जो किस, जो मेरे से कंट्रोल से बाहर है, जिनका मैं कुछ नहीं कर सकता। सड़क में रास्ते में एक्सीडेंट हो गया, ट्रैफिक जैम हो गया, या कोई बहुत ज्यादा गर्मी हो गई, बहुत सर्दी हो गई, अर्थक्वेक आ गया, तो ये सब क्या है? आदि दैविक, ये मेरे हाथ में नहीं। आदि भौतिक, जो सामने वाला मेरे को दुखी करता है, मेरे बारे में अपशब्द बोलता है, वो आदि भौतिक है, लेकिन मैं दुखी हो जाता हूं, वो आध्यात्मिक है, वो मेरे हाथ में है। तीन प्रकार के दुख होते हैं। भगवान ने क्या बताया कि आपको कमल से सीखना चाहिए जो कीचड़ के बीच में परमानेंट रहता है, और कमल ही एक ऐसा फूल है कि कीचड़ के बीच में रहने में, पानी के बीच में जीवन भर रहने में उस पर पानी की एक बूंद टिकती नहीं है, उस पर पानी की बूंद तुरंत नीचे गिर जाती है। क्या अर्थ हुआ इसका? इसको ऐसे समझते हैं कि भगवान राम को जब वनवास दिया गया, भगवान राम को जब वनवास दिया गया तो कब दिया वनवास? टाइमिंग पे ध्यान देना, टाइमिंग पे ध्यान देना। ठीक उसी दिन उन्होंने वनवास अनाउंस कर दिया गया, उससे पिछली रात चर्चा करके, जिस दिन he was about to get crowned as the king, जब उनका राज्य अभिषेक होना था, राज्य अभिषेक से जस्ट पहले उनको बोल दिया गया। अयोध्या से उनकी बहुत अटैचमेंट थी, पर राजसी सुख से उनकी अटैचमेंट नहीं थी। और दूसरे सेकंड उन्होंने चार शब्द कहे। कितने शब्द? अंग्रेजी में कहें तो तीन शब्द, हिंदी में कहें चार शब्द। आप इतने गहरे हैं चार शब्द ये। जब उनको बताया गया कि अब तुमको वनवास दिया जा रहा है और तुम्हारे छोटे भाई भरत को साम्राज्य दे दिया जाएगा, तो उन्होंने चार शब्द कहे, बस इतनी सी बात। क्या चार शब्द? बस इतनी सी बात। अंग्रेजी में इज दैट ऑल, इतनी छोटी सी बात। भगवान राम का भयंकर डिटैचमेंट, इतना भयंकर डिटैचमेंट कि वो उनको इनहेरिटेंस नहीं चाहिए, अयोध्या वासियों से प्रेम था। सो डिटैचमेंट उनका अपने पिता और माता के कंफर्ट के लिए था। और उसी को बोला, अर्जुन ने पूछा स्थित प्रज्ञा सका भाषा, भगवान ने बोला, अर्जुन ने पूछा किम प्रभाषेत किम आसीत व्रजेत किम, वो कैसे होते हैं स्थित प्रज्ञा वाले? तो भगवान ने उत्तर दिया वीत राग भय क्रोधा, जिसको कोई अटैचमेंट नहीं, ना तो उसको भय आएगा ना क्रोध आएगा। मतलब क्या है हमारा, क्या है हमारा है मिल गया तो खोने का डर, नहीं मिला तो एंगर। और भगवान राम का क्या है, ना खोने का डर ना एंगर। ये हम में और भगवान राम में अंतर, ना खोने का डर ना एंगर। क्या उनको क्रोध आया कि मुझसे सब कुछ छीन लिया? क्या उनको डर लगा मुझसे सब कुछ छीन लिया? वीत राग भय क्रोधा। लेकिन क्या हमारी बुरी आदतों से इतनी भयंकर अटैचमेंट होती है, इतनी भयंकर बुरी आदतों से अटैचमेंट होती है कि हमसे छीन लिया जाए तो बहुत दिक्कत होती है। वैसे एक आदमी, आजकल तो आप सुन ही रहे हैं कि जो है ना लीवर खराब हो जाता है शराब पीने से, तो अखबार में बड़ी लंबी चौड़ी खबर, एक लंबा आर्टिकल आया हुआ कि कल ही कल केवल दिल्ली शहर के अंदर शराब पीने के कारण लीवर खराब होने से आठ मौतें हो गई। तो आदमी अखबार पढ़ रहा था, शराब पीने से लीवर खराब हुआ, आठ मौतें केवल दिल्ली में हो गई। जोर से अखबार बंद किया और पत्नी के सामने चला, आज से बंद। पत्नी बड़ी खुश हुई, बहुत अच्छा किया आज से तुमने शराब बंद कर दी। नहीं नहीं, आज से अखबार बंद। ये भगवान कह रहे हैं वीत राग भय क्रोध ना, इनका अटैचमेंट इतना ज्यादा है। देखो ये अटैचमेंट वर्सेस डिटैचमेंट को मैं आपको समझाता हूं, ये क्या है, ये सब मन में है। ए one more time, come on, कहां है सब? आधा के लाइक कैसे? देखिए ऐसे मन में है कि एक बहुत धनी व्यक्ति था, वो अत्यंत धनी, और उसका जो घर था वो इतना सुंदर घर बना, इतना महल जैसा घर बना कि पूरे शहर में ऐसा घर किसी का नहीं। विजुअलाइज करो, सुंदर सुंदर बाग बगीचे, बड़े बड़े दरवाजे, अंदर खुलने पे drawing room, double triple height का रूफ, महल जैसा घर बना है। और सब सोचते थे कि अपना पैसा लगा करके हम इतना बढ़िया घर बना नहीं पाएंगे। उसको बोलते थे आप पैसा बताओ, आपसे ले लेंगे आपका घर। वो अपना घर बेचता नहीं था, उसने बहुत मन से बनाया था अपना घर, बड़ा प्रेम से बनाया घर अपना। रियल एस्टेट वाले समझ सकते हैं जब कोई दिल से अपना घर बनाता है ना, वो उसमें कितना समय लग जाता है, कितने साल लग जाते हैं। कारपेंटर अंदर घुसता है, ऐसा लगता है अगले जीवन में बाहर निकलेगा। बड़ा अच्छा घर बनाया। लेकिन अभी तीन बेटे और पत्नी के साथ आनंद से वहां रहता था, व्यापार करता था। एक दिन व्यापार के कारण उसको विदेश जाना पड़ा। बहुत दिन बाद जब विदेश से वापस लौटा और घर के सामने आया तो बड़ी भीड़ लगी हुई घर के बाहर।
भीड़ को चीरते हुए आगे गया, हैरान हो गया, ये क्या हो रहा है? आग लगी पड़ी पूरे मकान में, और आग बढ़ती गई बढ़ती गई, पूरा मकान जल गया उसका। और खड़ा होकर जोर जोर से रोने लगा, जोर जोर से रोने लगा, ये भगवान ये क्या हो गया मेरे साथ। बाकी लोग तो देख रहे थे, उनका घर नहीं जल रहा, इसका घर जल रहा, ये रोने लगा, बहुत रोया वहां पे। अचानक भागता हुआ उसका सबसे बड़ा बेटा आया, पिताजी पिताजी क्यों रो रहे हैं आप? बोला घर जल गया, रोऊंगा नहीं तो क्या करूं। मत रोइए। बोले क्यों? आपके पीछे से मैंने आपको बताया नहीं, ये मकान में एक आदमी आया, मुझे बोला मकान चाहिए, मैं कहा नहीं दूंगा। बोला चाहिए, मैं कहा नहीं दूंगा। बोला दो गुना दाम, मैं कहा नहीं दूंगा। बोला तीन गुना दाम, मैंने कहा चल ले ले, आपके आने से पहले तीन गुना दाम पे मकान बेच चुका था मैं। पिता बहुत खुश हुए, बहुत खुश हुए, तू तो बहुत बुद्धिमान बालक निकला, तू तीन गुना पे मकान बेच आया, अब हमारा नहीं है किसी और का जल रहा है। आराम से बाकी सैकड़ों लोगों की तरह देखने लगा। तभी दूसरा बेटा भागता हुआ आया, पिताजी आप आराम से कैसे खड़े हैं? बोले हमारा नहीं जल रहा है, उसका जल रहा है। अरे नहीं पिताजी हमारा ही जल रहा है। बोले कैसे? बोला इसने जिसको बेचा है उससे खाली बयाना लिया है दस परसेंट, जली हुई राख का कोई नब्बे परसेंट देगा नहीं। ये फिर रोने लगा, फिर रोना चालू, और आप बहुत भंग लोग लोग देख रहे हैं और ये रो रहा, इतना जोर जोर से चिल्लाने लगा, इतना जोर जोर से, हाय मेरा मकान जल गया, दस परसेंट पेमेंट आई है, नब्बे परसेंट जल गया, मेरा मकान जल गया। इतने में भागता हुआ तीसरा बेटा आया, पिताजी रो क्यों रहे हैं? बोला मेरा मकान जल रहा है। नहीं नहीं पिताजी अभी बताता हूं। वो आदमी इतना ईमानदार निकला कि मैं उससे अभी फोन पे बात करके आया। बोला किसको पता था मकान जलेगा? बोला कमिटमेंट is commitment. अब ये मकान जला होता या नहीं जला होता, मुझे पूरे पैसे देने थे, मैं अभी भी पूरे ही पैसे दूंगा और अभी लेकर के आ रहा हूं। वो वापस खुश हो गया, बोला किसी और का जल रहा है। इतनी सारी देर में बदला क्या? कुछ भी नहीं बदला, ना मकान बदला, ना आग बदली, ना वहां खड़े हुए लोग बदले, ना खरीदार खरीदने वाला बेचने वाला बदला। बदला तो सिर्फ मन में भावना, ये मेरा है, ये मेरा नहीं है, ये मेरा है, ये मैं, केवल भावना बदल रही थी जिसके कारण वो रो रहा था। वही भगवान कह रहे हैं वीत राग भय क्रोधा स्थित धी मुनिरुच्यते। ये जो अगर भगवत गीता पढ़ लेगा तो जिंदगी से भय नाम की कोई चीज कम कंप्लीटली समाप्त हो चुकी होगी। कैसे एक इंसान फियरलेस बन जाता है, कैसे इंसान पावरफुल बनता है। ये आदमी आग अपने मकान जलने पर कभी रो रहा, कभी हंस रहा, कभी रो रहा। दूसरी तरफ महाराज जनक की कहानी सुनाता हूं। महाराज जनक अपने गुरु याज्ञवल्क्य के पास बैठे हुए थे और महाराज जनक मिथिला नरेश थे, मिथिला के राजा थे और उनको इतना शक्तिशाली, ईमानदार और ऐसा एक इंटेग्रिटी वाला राजा माना जाता था। वो गुरु की शरण में बैठे हुए और तभी कोई आया वहां सिपाही भागता हुआ और बोला महाराज महाराज की जय हो, एक बुरी खबर लाया हूं। बोले कहो। महाराज आपका पूरा महल जल गया है, मिथिला नरेश आपका पूरा महल जल गया है। और वो क्या जवाब में बोलते हैं, कहते हैं मिथिलायम प्रदग्धायम नाम किंचित प्रणश्यति। पूरा मिथिला का महल जलने पे भी मैं इतना सा भी कुछ नहीं खोया। Nothing do I lose even though my palace may be consumed to ashes. हाँ, और फिर भगवान कृष्ण इनकी तारीफ कर रहे हैं तीसरे अध्याय के बीसवें श्लोक के अंदर। भगवत गीता में एक ही राजा का नाम लिया, वो महाराज जनक का नाम लिया। क्यों? क्योंकि वो क्या कहते हैं कि जब मैं अपनी गुरु की शरण में बैठा हूं तो मुझे तीनों लोकों का सुख अपने आप मिल जाएगा। इसको बोलते हैं कंप्लीटली फ्री फ्रॉम डिटैचमेंट, वीत राग भय क्रोधा। मिल गया तो खोने का डर, नहीं मिला तो एंगर। और दूसरी तरफ महाराज जनक, ना खोने का डर ना ही एंगर। भगवत गीता में यही चर्चा हो रही है कि कैसे आप जब फियरलेस डिटैचमेंट के कारण बन जाते हैं। एक दफा जब चौदह वर्ष का ना, जब वनवास पांडवों को दिया गया था, पांडु लोग जब वनवास में चल रहे तो एक समय ऐसा था कि द्वैत वन में चल रहे थे। और द्वैत वन में चलते चलते महारानी कुंती को प्यास लगी, पांचों पुत्र, पांचों पांडु पुत्र साथ साथ चल रहे, तो उन्होंने सबसे छोटे भाई सहदेव को बोला कि सहदेव तुम जाओ जरा मां कुंती के लिए जल लेकर के। सहदेव घूमता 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 एक जलाशय उसको मिल गया। वो जलाशय पे पहुंचा, जलाशय पे पहुंचा और जैसे ही पानी पीने लगा वहां एक बगुला पेड़ पे बैठा और बोला सहदेव रुक जाओ। उसने हाथ जोड़ा, बोला क्यों रुक जाऊं? बोला तुम्हें मेरे प्रश्नों का उत्तर देना होगा, नहीं तो जल पीने से तुम बेहोश। बगुले को देख के सहदेव हंसने लगा, उसने जल पी लिया, बेहोश हो गया। ये कथा सब लोगों को पता होगी, कई लोगों ने सुनी होगी कथा ये, पर इस कथा में था क्या? युधिष्ठिर वेट करते रहे, सहदेव नहीं लौटा तो नकुल को भेजा, नकुल नहीं लौटा तो भीम को भेजा, भीम नहीं लौटा तो अर्जुन को भेजा, और चारों के साथ यही हुआ। उस बगुले ने बोला मेरे प्रश्नों का उत्तर दो नहीं तो तुम मारे जाओगे। उन्होंने बगुले पे ध्यान नहीं दिया, जल पीने लगा और चारों बेहोश हो गए, वहीं खत्म हो गए, चारों की मृत्यु हो गई। महाराज युधिष्ठिर हैरान हो गए, चारों भाई लौटे नहीं। मां कुंती को कहा, मां कुंती आप जरा यहीं बैठिए, आराम करिए, मैं तुरंत आया। ये भी नजदीक का जलाशय वही तब वहां पहुंच गए। जैसे ही पहुंचे चारों भाई इनको दिखे और तभी आवाज आई एक बगुले की, बोला मैं यक्ष हूं। युधिष्ठिर जो तुम्हारे भाइयों के साथ हुआ वही तुम्हारे साथ भी होगा अगर तुमने मेरे प्रश्नों का उत्तर नहीं दिया तो। महाराज युधिष्ठिर ने प्रणाम किया, बोला पूछिए आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं। महाराज युधिष्ठिर में कोई भय नहीं, पूछिए मुझसे क्या पूछना चाहते हैं। तो हे युधिष्ठिर, एक एक करके उन्होंने कई प्रश्न पूछे कि सबसे बड़ा आश्चर्य क्या है संसार में? बोले आहानी आहानी भूतानी यमालयम गच्छन्ति पश्यन अपि न पश्यन्ति।
कि आहानी आहानी भूतान, सब लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं संसार में। यमालयम गच्छन्ति, सब यम आलय यानी कि यमराज के आलय यानी उनके घर भी जा रहे हैं, लेकिन फिर भी पश्यन अपि न पश्यन्ति, कोई भी देख के भी नहीं देख रहा है कि मैं भी मरने वाला हूं। हर एक को लगता है ये मरा लेकिन मैं नहीं मरूंगा। एक एक करके उन्होंने कई प्रश्नों के उत्तर दिए युधिष्ठिर ने। यक्ष उनसे प्रश्न पूछते गए, युधिष्ठिर उनको उत्तर देते गए। जैसे जैसे युधिष्ठिर ने सारे उत्तर दिए तो यक्ष ने कहा कि युधिष्ठिर तुम सभी धर्म के सभी मर्मों के तुम ज्ञाता हो, मैं तुम्हारे सारे उत्तरों से संतुष्ट हूं, इसीलिए मैं अब तुम्हारे संतुष्टि के बाद के लिए एक ही भाई को जीवित कर सकता हूं। ध्यान दीजिएगा, एक ही भाई को जीवित कर सकता हूं। तुम्हारे भाइयों ने मेरी बात पे ध्यान नहीं दिया था, इस संतुष्टि के कारण बताओ किसको जीवित करूं। तो जैसे ही उन्होंने कहा किसको जीवित करूं, महाराज युधिष्ठिर ने तुरंत कहा कि हे यक्ष, आप ऐसा करें नकुल को जीवित कर दें। यक्ष हैरान, नकुल को? नकुल तुम्हारे साथ में तो महाबली भीम जिसके पास दस हजार हाथियों का बल है, उसको जीवित कर लेते। तुम्हारे पास तो धनुर्धारी त्रिलोक विजयी अर्जुन, गांडीवधारी अर्जुन, महाबाहु अर्जुन है, उसको क्यों नहीं जीवित किया? नकुल को क्यों जीवित करने के लिए चुना? तो वही युधिष्ठिर ने उत्तर दिया मुस्कुरा के कि हे यक्ष, धर्मात्मा पांडु की दो पत्नियां थी, दो रानियां थी। एक रानी माता कुंती, जिसके हम तीन पुत्र, मैं युधिष्ठिर, मेरे भाई अर्जुन और भीम। और दूसरी महारानी थी माद्री, माद्री के दो पुत्र नकुल और सहदेव। हे यक्ष, अगर जब माता कुंती का सबसे ज्येष्ठ पुत्र जीवित है तो धर्म के अनुसार माता माद्री का भी सबसे ज्येष्ठ पुत्र जीवित होना चाहिए, यानी कि आपको नकुल को जीवित करना होगा। भीम और अर्जुन से मुझे प्रेम है, परंतु वो धर्म के विरुद्ध होगा। जैसे ही यक्ष ने यह बात सुनी, यक्ष मुस्कुराए और बोले, युधिष्ठिर तुम नहीं जानते, मैं ही तुम्हारा धर्म पिता हूं और मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था और इस परीक्षा में तुम उत्तीर्ण हुए और आज से तुम्हें धर्मराज युधिष्ठिर के नाम से जाना जाएगा। ये वो युधिष्ठिर हैं जिनको ना खोने का डर ना एंगर, ना खोने का डर ना एंगर। वही पूछा अर्जुन ने प्रश्न कि स्थित प्रज्ञ का भाषा, कि स्टेबल इंटेलिजेंस के लोग कैसे होते हैं? तो भगवान ने उत्तर दिया वीतराग भय क्रोध। अरे भाई, डरता वही है जिसका स्टेबल इंटेलिजेंस नहीं। जिंदगी में जो डर डर के काम करता, कुछ छूट गया तो डर जाएगा, किसी ने बुरा बोल दिया तो डर जाएगा, उसके साथ कुछ गलत हो गया तो घबरा जाएगा, ऐसा कैसा वैसा कैसा, ये सोचते रहते हैं। हाथ से कुछ फिसल गया तो उनको लगा मैं बर्बाद हो गया, खत्म हो गया। ये सब वही लोग हैं जो भगवत गीता की शरण कभी नहीं लिए और समझे नहीं। हाँ, और इसे देते हो, ये तो धर्मराज युधिष्ठिर थे, ये जो रिश्तों की अहमियत में भी धर्म को ऊपर लेकर के आए, अपने भाई दोनों छोड़ दिए। नकुल की बात, आजकल के रिश्ते अलग हैं। आजकल के रिश्ते में मनोहर नाम का एक आदमी उसकी पत्नी बीमार पड़ गई बहुत, तो भागा अस्पताल, डॉक्टर के पास गया, बोला डॉक्टर डॉक्टर मेरी पत्नी बीमार हो गई, पत्नी बेहोश हुई है। डॉक्टर थोड़ा चेकअप करने लगे, स्टेथोस्कोप लगाया, सब कुछ किया और बोला मैं क्षमा चाहता हूं, आपकी पत्नी अब इस संसार में नहीं रही, मर गई। तो ये आराम से सुन रहा था, बोले नहीं रही, वो नहीं रही, अच्छा। इतने में थोड़ी पत्नी हिली डुली, पत्नी जब हिली डुली, हिल डुल के थोड़ी आवाज करके वापस बोली नहीं नहीं डॉक्टर साहब मैं जीवित हूं। जैसे ही बोली मैं मैं जीवित हूं, पति बोला चुप कर, तुझको ज्यादा मालूम है या डॉक्टर को ज्यादा मालूम है? आजकल के रिश्ते अलग हैं, ये अलग टाइप के रिश्ते हैं, है कि नहीं? यहाँ धर्मराज युधिष्ठिर वाले रिश्ते नहीं है। पर ये जो फियरलेस नेचर है, ये मैंने श्रीमती मीराबाई में सुना, मीराबाई के जीवन में देखा। श्रीमती मीराबाई चार साल की थी तो एक शादी का जब प्रोसेशन जा रहा था तो अपनी मां से पूछा ये कौन है? बोले दूल्हा जा रहा है। श्रीमती मीराबाई ने कहा मेरा दूल्हा कौन होगा? तो मां थोड़ा पीछे घूमी और बोली ये कृष्ण जो दिख रहे हैं तुम्हें, यही तुम्हारे दूल्हे हैं, यही तुम्हारे पति हैं। वो बात श्रीमती मीराबाई के दिल में बैठ गई कि यही मेरे पति हैं। वो बात दिल में बैठ क्या गई, श्रीमती मीराबाई अब उन्हीं की पूजा करने लगी, उन्हीं डीटीज को उन्होंने अपना अपना सब कुछ मान लिया। परंतु और इतना भक्ति करने लगी, इतनी अनन्य, अनन्य का अर्थ होता है ना कोई अन्य, ना कोई, इसको बोलते हैं अनन्य भक्ति, ना कोई अन्य। ऐसा नहीं अलग अलग शेल्टर ले रहे हैं। आ? हम ओटीटी प्लेटफॉर्म्स की शेल्टर लेते हैं, मीराबाई केवल कृष्ण की शेल्टर लेती। लेकिन जैसे जैसे वो बड़ी हुई, उनकी इच्छा के विरुद्ध सिसोदिया वंश के महाराज भोजराज से उनका विवाह कर दिया गया। वो चाहती नहीं थी, क्योंकि अपने मन ही मन पति कृष्ण को मान चुकी थी। अब सिसोदिया वंश के महाराज भोजराज जब उनके नजदीक आने लगे तो श्रीमती मीराबाई उनको रोक दे, मना करे। उनके लाख प्रयासों के बाद भी इन्होंने अपने शरीर को छूने नहीं दिया। श्रीमती मीराबाई इतनी प्रेम में विलीन थी, इतनी प्रेम में विलीन थी, इन्होंने बहुत प्रयास किए उनके नजदीक जाने के, ये उनको दूर कर देती, वो भी सिसोदिया वंश के राजा। और धीरे धीरे न केवल बुरा माने बल्कि बात इतनी खराब हो गई, इतनी खराब हो गई कि उनको लगा कि अगर तू मेरी नहीं तो तू किसी की नहीं। और जब यह बात हो गई तो किसी की नहीं, तो उन्होंने बड़ी यातनाएं दी। उन्हें कीलों के बड़े बड़े शैया पे लेटा दिया, वो फूलों की शैया बन गई। छत से ऊंची नीचे धक्का दे दिया तो ऐसा फूलों का गद्दा बन गया जिस पे वो गिरी। जब उनको फूलों की टोकरी के अंदर बड़ा कोबरा सांप भेजा तो वो भगवान कृष्ण की मूर्ति में फूलों से लिपटे हुए परिवर्तित हो गया। जहर का प्याला पिलाया तो वो अमृत बन गया। इनको तो डर नहीं श्रीमती मीराबाई को। और सिसोदिया वंश के महाराज को देख करके इतनी हैरानी हुई, उनका वैराग्य देख के इतनी हैरानी हुई कि उन्होंने उसके बाद उनका भी हृदय परिवर्तित हो गया और आजीवन उनको अपना मित्र मान लिया और आजीवन मित्र मान करके ही जीवन चला। ये थी श्रीमती मीराबाई, न खोने का डर न एंगर। हाँ, ये अर्जुन ने जब प्रश्न पूछा, हाँ, कि स्थित प्रज्ञा से का भाषा, तो कृष्ण ने जवाब दिया वीत राग भय क्रोध स्थित धी मुनिरुच्यते। यहाँ बात खत्म नहीं हुई, ये आगे भी चलेगा, अगले श्लोकों में भी आएगा। भगवान शिव के साथ में भी ये कथा आती है, जब जिस समय हलाहल का उत्पन्न हुआ था चौदह रत्नों के, चौदह रत्नों में से कहां पे हुआ था ये, जब क्या किया गया था समुद्र मंथन में चौदह रत्न आए, उनमें से एक था हलाहल यानी कि विष। और जब विष बाहर आया, इतनी लपटे और इतनी आग निकली उस विष में से, इतनी आग निकली कि एक तरफ देव एक तरफ दानव, सब जलने लगे। और सबने भगवान शिव से प्रार्थना करी, दानवों ने भी करी, देवताओं ने भी करी, सुर असुर सबने प्रार्थना करी, प्रभु आप आइए। और भगवान शिव ने आकर के उस जहर को अपने कंठ में धारण कर लिया। यहां तक सबको पता है। देवताओं ने जब उनको धन्यवाद किया, बोला आपने बहुत बड़ा काम कर दिया हमारे लिए। बोला मैंने कुछ खास नहीं किया, I didn't do anything great, it was easy to digest this poison. इस पॉइजन को डाइजेस्ट करना आसान है, परंतु इस पृथ्वी के जीवन में जो अनुभव करने से जो विष सामने आता है और किसका भय और क्रोध का, उसको डाइजेस्ट करना असंभव है। और उसी को भगवान कृष्ण ने भगवत गीता में बताया, जो भगवान शिव ने करके दिखाया उसको भगवान ने एक्शन में बताया। इसलिए हम बोलते हैं come on Gita in now everybody, come on Gita in. ये इस संसार में भी आपको ऐसे बहुत लोग मिलेंगे। ये केवल ऐसा नहीं देवी देवताओं की कथा सुना रहा हूं। Thomas Alva Edison, Thomas Alva Edison के बारे में सब जानते हैं। 1914 की बात थी, उनकी सबसे बड़ी फैक्ट्री न्यू जर्सी में आग लग गई और आग इतनी भयंकर लगी, सब धू धू के जलने लगा। एडिसन बाहर खड़े होकर हंसने लगे जोर से, अपने बेटे को बोले तुमने ऐसी आग देखी है? बोला नहीं देखी। बोला नहीं देखी ना? बोला नहीं देखी। सबको इकट्ठा करके लाओ, अपनी माँ को और अपने दोस्तों को, उनको भी दिखाओ, मैंने भी ऐसी आग नहीं देखी। बोला पिताजी आप खुश हो रहे हैं? बोला हाँ खुश हो रहा हूँ, क्योंकि हमारी सारी गलतियां यहाँ जल के बर्बाद हो जाएंगी। बेटा हैरान हो गया, सारी गलतियां जल के बर्बाद हो जाएंगी। और वही इतना बेटा कंफ्यूज था, और वही उन्होंने आग लगने के बाद जब जाकर के न्यूयॉर्क टाइम्स को इंटरव्यू दिया तो बोला मेरी गलतियां जली हैं, फैक्ट्री नहीं जली है, फैक्ट्री यहाँ पे है, मुझे इस सब गलतियां जलने से थोड़ी डर लगे, गलती जलने से मैं खुश हो रहा हूँ। और अगले दो साल के अंदर एक मिलियन डॉलर वाली कंपनी को उन्होंने दस मिलियन डॉलर दो साल में कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि उन्होंने वादा किया था आग बुझते ही मलबा हटा के मैं वापस जुट जाऊंगा। ये है वीतराग भय क्रोध, न खोने का डर और ना एंगर। जो डिटैच्ड व्यक्ति है ना, वो संसारी हो या देवी लोक से आ रहा हो, उसको किसी का डर नहीं। ये आदमी डरता तभी है जब उसको अटैचमेंट होता है। वही गौतम बुद्ध ने भी बताया कि अटैचमेंट ही सब चीज़ों का कारण है, इन सारे दुखों का कारण है। और अगर ये सीरीज में चलेगा भी, आगे भी भगवान और बताएंगे कि स्थित प्रज्ञा सका भाषा। इसीलिए GitaInAction के सारे एपिसोड देखिए, अपने बच्चों को दिखाइए, अपने मित्रों को दिखाइए। GitaInAction ये हमारा एक ऐसा प्रयास है जहां पे आ, हम आपको ये वो सारे के सारे गुण जो भगवान कृष्ण ने बताए हैं, अमानित्वम, अदम्बित्वम, अहिंसम, शांतिरार्जवम, वो सारे के सारे गुण व्यक्ति विकसित कर सकता है और जीवन के हर हिस्से में अपनी सफलता को प्राप्त कर सकता है। न केवल आध्यात्मिक जीवन परलोक बल्कि इस लोक को भी सुखी बना सकता है। GitaInAction के सारे एपिसोड्स को देखने के लिए, इस वीडियो को पूरा समझने के लिए, वीत राग भय क्रोधा स्थित धी मुनिरुच्यते, स्टेबल इंटेलिजेंस सबको चाहिए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आप सबका हृदय की गहराई से प्रेम पूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। ग्रंथराज श्रीमद् भगवद गीता की।